वीडियो में बात करने वाले हैं TVS Apache R T R तीन सौ दस सी सी जो कि आप यहाँ देख सकते हो फुली नेकेड स्पोर्ट बाइक हमारे सामने में यहाँ पर देखने को मिल रही है। ब्लैक कलर में काफ़ी अट्रैक्टिव लुक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है गाइस। इसकी स्पेसिफिकेशन, इसकी प्राइस, इसमें आपको क्या क्या नई फीचर्स देखने को मिल रही है, सारा कुछ वीडियो में मैं डिटेल्ड बताने वाला हूँ। अगर इस वीडियो पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल का हिस्सा बन जाए, ताकि मैं कोई भी नई अपडेट लेकर के आऊँ तो सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। जैसे इसकी लुक देखो, काफ़ी अट्रैक्टिव लुक इसमें आपको मिल जाता है। प्लस इसमें आपको मिल जाती है क्रूज कंट्रोल। अगर आपको गाड़ी मतलब कि एक्सीलेटर देने का मन नहीं है तो आराम से उस पर सेट करके आप छोड़ दो, गाड़ी आपकी अपने आप चलती रहेगी एक स्पीड तक में जस्ट गाइस, ठीक है। तो जस्ट आप इसकी लुक देख लो, काफ़ी अच्छी लुक मिल जाती है इसकी। मैं फुल डिटेल्ड रिव्यू करने वाला हूँ गाइस। जैसे यहाँ से देखो, मैंने शॉर्ट्स भी डाली है, आप देख देख सकते हो शॉर्ट्स भी जा करके मैंने इसे चला करके भी देखा है, काफ़ी अच्छी लगती है। सीट हाइट की अगर बात करें गाइस तो मैक्सिमम फाइव से लेकर के पाँच फुट दो तीन इंच वाले भी अच्छे से इस गाड़ी को चला सकते हैं और उससे तो फिर उसके बाद में सारे ऊपर में चला ही सकते हैं गाइस, ठीक है। तो जस्ट पहले आप इसकी लुक देख लो, रेयर व्यू भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। एग्जॉस्ट साइलेंसर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एग्जॉस्ट इसकी क्या आवाज़, साउंड काफ़ी अच्छी है गाइस, मैंने शॉर्ट्स डाले, जा करके देख लो। अब यहाँ पे देख सकते हो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है सारी, काफ़ी अच्छी यहाँ पर नेविगेशन हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है गाइस। जस्ट यहाँ से देखो, इसे हम कनेक्ट कर सकते हैं टीवीएस राइड कनेक्ट। मैं इसका एक वीडियो डालने वाला हूँ, आप जाके देख लेना कैसे कनेक्ट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो जस्ट यहाँ से देख सकते हो हमारे पास में लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है सारी इसकी सेटअप करने के लिए गाइस, ठीक है। अभी देखो लो फ्यूल, साइड स्टैंड, यहाँ पर आपको सारा कुछ ओडोमीटर वगैरह सारा कुछ टिप्स सारा शो करते रहता है गाइस, ठीक है। अब जस्ट अगर यहाँ पर आपको देख सकते हो इधर में मेन्यू के बटन के बगल में आपको सारी फ़ोन की फीचर देखने को मिल जाती है गाइस, ठीक है। जस्ट यहाँ से देखो, एक यहाँ से आपको स्टार्ट बटन देखने को मिल जाता है, किल स्विच स्टार्ट बटन दोनों एक ही साथ आपको देखने को मिलता है। और वहीं लेफ्ट साइड हैंडल बार में यहाँ पे देख सकते हो इंटर सेटिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जस्ट यहाँ से देखो अप एंड डाउन करने के लिए और बाहर मतलब एग्जिट करने के लिए चारों बटन यहाँ पे देखते हो। इंटर सेटिंग यहाँ से जस्ट क्लिक करते हैं तो हम इंटर सेटिंग में आ जाते हैं गाइस, ठीक है। राइडिंग मोड यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो, चार राइडिंग मोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, track track rain sport urban. और जस्ट यहाँ से देखो मैं नीचे आ रहा हूँ तो सारा यहाँ पे देखने को मिल जाता है, trip detail, my vehicle preference, सारा कुछ देखने को मिल जाती है गाइस। इसमें अगर बात करें तो आपको वेंटिलेटेड सीट का भी ऑप्शन मिलता है। प्रेफरेंस में जाके आप देख सकते हो, आपको अगर ठंडी हवा चाहिए तो उसमें सिलेक्ट कर सकते हो, गर्म हवा भी। जस्ट यहाँ से देखो ट्रेल लाइट प्लस यहाँ से देख सकते हो आप, ये ही तो फीचर जो थी सबसे हैवी फीचर है गाइस, ठीक है। जस्ट इसको अगर ऑन कर दोगे तो आपकी यहाँ से क्रूज कंट्रोल होने लगी। जस्ट इसकी पासिंग देख सकते हो, काफ़ी अच्छी आपको लाइटिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ से जस्ट देख सकते हो ब्लिंकर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है गाइस, तो आप कंट्रोल कर सकते हो। वहीं आप देखो इसकी हैंडलिंग पोजीशन काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। वहीं बात करें तो सिंगल पाइप हैंडल के साथ में आती है गाइस, ठीक है, टबलर हैंडल बार इसे कहते हैं। जस्ट इसकी देख सकते हो गाइस, काफ़ी प्रीमियम की आपको देखने के लिए मिल जाती है गाइस। वैसे अगर इसकी प्राइस की बात करें तो आपको तीन लाख एक हज़ार इसकी ऑन रोड प्राइस पड़ रही है गाइस। जी हाँ, on road price. Okay, E twenty के अपडेट के साथ में 2024 की लेटेस्ट मॉडल देखने के लिए आपको मिल जाती है गाइस, क्रूज कंट्रोल और वेंटिलेटेड सीट के साथ में गाइस। ओके, जस्ट यहाँ से देख सकते हो। वहीं अगर फ्यूल टैंक की बात करें तो साढ़े ग्यारह लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है गाइस। वहीं आप देख सकते हो इसकी टैंक कॉल पे एक हॉर्स का लोगो मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस और काफ़ी अच्छी लगती है। जस्ट यहाँ से आप इसकी देख सकते हो। स्मार्ट एक्स कनेक्ट का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाता है जो कि ब्लूटूथ से आप इसे कनेक्ट कर सकते हो। मैं इसकी एक वीडियो डाल दूंगा, आप जाकर के उसे कनेक्ट कैसे करते हैं सीख सकते हो guys. Okay, first of all आप इसकी लुक देख लो। अपाची का एक यहाँ पर अच्छा सा आपको रेड कलर में स्टिकर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस। ओके, जस्ट यहाँ से देखो। वहीं आप देख सकते हो ये आपको साइड में एक जाली टाइप में मिल जाती है जो कि और ज़्यादा इसको प्रीमियम बनाता है गाइस, ठीक है। अगर फ्रंट कंसोल से बात करें गाइस तो जस्ट यहाँ से देख सकते हो इसकी इंडिकेटर और जस्ट यहाँ से देख सकते हो पायलट लैंप, यहाँ पे देख सकते हो इसकी हेड लैंप और यहाँ पे डीआरएल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। जस्ट देख सकते हो काफ़ी अच्छी लगती है। वहीं अगर बात करें इसकी सस्पेंशन की तो जस्ट हमें guys inverted cartridge telescopic suspension देखने के लिए मिल जाता है जो कि बहुत अच्छी सस्पेंशन हमें देखने को मिल जाती है, बहुत अच्छा सा। ये इसकी मडगार्ड देख सकते हो, आर टी एल एस डी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है गाइस। वहीं आप देख सकते हो इसकी, अगर इसकी डिस्क की बात करें ना गाइस, तीन सौ एम एम की आपको इसकी फ्रंट डिस्क मिल जाती है, एक सौ दस सत्तर सत्रह का आपको फ्रंट टायर देखने को मिल जाता है जिसे हम रेयर टायर भी कहते हैं। ओके गाइस, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छी बड़ी साइलेंस, मतलब कि काफ़ी मोटी साइलेंस इस सस्पेंशन आपको देखने के लिए मिल जाती है गाइस। ओके, वहीं आप देख सकते हो इसमें हमें मिल जाती है guys oil liquid cooled engine के साथ में डबल हॉर्न का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। जस्ट यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से हमें लिक्विड कूल्ड इंजन भी देखने को मिलती है गाइस। ओके, वहीं आप देख सकते हो डी ओ एच सी का हमें सपोर्ट इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। ओके, अब इसकी इंजन कॉल भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छी सी यहाँ पर हमें इंजन कॉल इसकी देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस। अगर इसकी इंजन की बात करें गाइस तो 312 सीसी का हमें इसकी डिस्प्लेसमेंट देखने को मिलती है। 310 सीसी का गाड़ी है बट हमें 312.2 सीसी का इसमें हमें इंजन देखने को मिल जाता है गाइस, ठीक है। जस्ट यहाँ से देख सकते हो इसमें फोर वल्व सिलेंडर हमें देखने को मिल जाती है सिंगल सिलेंडर के साथ में गाइस, नंबर एक सिलेंडर, नंबर वन मतलब सिंगल सिलेंडर, ठीक है। Single cylinder four stroke liquid cooled fuel injected spark इग्निशन इंजन हमें देखने को मिल जाती है गाइस। वहीं इसकी मैक्सिमम अगर पावर की बात करें ना गाइस तो हमें पैंतीस पॉइंट छः पी एस के साथ में नौ हज़ार सात सौ आर पी एम, वहीं अट्ठाईस पॉइंट सात एन एम के साथ में छः हज़ार चार सौ आर पी एम हमें देखने को मिल जाती है। इसकी चेचिस आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी यहाँ पर हमें इस बाइक की चेचिस देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस, ठीक है। जस्ट यहाँ से फिर से आप देख सकते हो साइड से एक अपाची का अच्छा सा लिखा हुआ एक लोगो भी देखने को मिल जाता है। वहीं आप देख सकते हो इसकी ब्रेक पैड भी काफ़ी अच्छी सी देखने को मिल जाती है, ब्रेक पैडल रेल पैडल भी अच्छी देखने को मिल जाती है। वहीं इसकी सस्पेंशन की बात करें गाइस तो two arm aluminium die cast swing arm suspension हमें रेयर में देखने के लिए मिल जाती है और काफ़ी अच्छी लगती है गाइस, ठीक है। जस्ट इसकी एग्जॉस्ट साइलेंसर आप देख सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा साउंड प्रोड्यूस करती है गाइस। मैंने एक शॉर्ट डाला हुआ है, आप जाकर के उसे देख सकते हो, इसकी साउंड सुन सकते हो। वहीं हमें 240 एम एम का रेयर में हमें डिस्क देखने को मिल जाता है गाइस, डुअल चैनल एबीएस के साथ में गाड़ी हमें देखने को मिल जाती है। जस्ट इसकी टायर सेक्शन की बात करें रेयर की तो हमें इसकी मिल जाती है गाइस 150 60 17 का हमें इसकी रेयर टायर देखने के लिए मिल जाती है गाइस, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, प्रीमियम लगती है गाइस। वैसे भी तीन लाख एक हज़ार इसकी ऑन रोड प्राइस है। रेयर व्यू आप इसकी देखो, काफ़ी अच्छी रेयर व्यू आपको देखने को मिल जाती है गाइस। ओके, टेल लैम्प यहाँ पर देख सकते हो, स्प्लिट ग्रेवल स्प्लिट सीट के साथ में हमें ये गाड़ी देखने को मिल जाती है गाइस। जस्ट यहाँ से देख सकते हो split seat. Okay, rear view आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिल जाती है, हैंडलिंग पोजीशन वगैरह राइट में। और आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ये ब्लिंक करता हुआ रहता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस लाइटिंग। और जस्ट यहाँ से देख सकते हो इंडिकेटर या ब्लिंकर आपके देख बोल सकते हो। वहीं नंबर पंचिंग ऑप्शन हमें इंडिकेटर देख सकते हो, काफ़ी अच्छी लगती है। नंबर पंचिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है गाइस, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है गाइस हमें। वहीं अगर बात करें तो ये हमें ओपन चैन के साथ में ये गाड़ी देखने को मिलती है गाइस। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो एक सौ उनहत्तर के जी का इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है और हमें इसकी वेट देखने को मिल जाती है गाइस एक सौ सत्तर के जी का वेट हमें देखने को मिल जाता है। सिक्स गियर के साथ में ये गाड़ी हमें देखने को मिलती है। साइड कट ऑफ इंजन के साथ में इसमें सिर्फ और सिर्फ एक स्टैंड दिया हुआ है सिंगल, और मतलब मेन स्टैंड इसमें नहीं देखने को मिलता है। हाइपर एस पी स्पेक का हमें इसमें देखने को मिल जाता है सपोर्ट गाइस, जस्ट यहाँ से देख सकते हो। गियर पोजीशन एक नीचे और बाकी ऊपर आप इसमें गियर ले सकते हो। यहाँ से आप ऑयल इंजेक्ट कर सकते हो, मतलब ऑयल आप यहाँ से फिल कर सकते हो गाइस, ठीक है। टीवीएस की एक अच्छी सी यहाँ पर आप इसके साइलेंसर देख सकते हो, R T R T ten. इस वीडियो में मैंने किसी भी तरीके का पॉइंट छोड़ा होगा गाइस तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करना और मुझे बताना कि मैंने किन किन पॉइंटों को छोड़ा है। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल का हिस्सा बने, ताकि मैं कोई भी नई अपडेट लेकर के आऊँ तो आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।